आज के दौर में बाजार में electric व्हीकल्स का बज़ बना हुआ है। मैं मौजूद हूँ ऑटो शो एक्सपो शो 2023 में और जहाँ JBM के electric buses आज लॉन्च हुए हैं, इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है JBM के वाइस चेयरमैन निशांत आर्य जी। निशांत आर्य जी, सबसे पहला सवाल मेरा ये होगा कि electric buses को लॉन्च करने का मोटिव क्या है आपका?
आम आदमी आम आदमी की ग्रोथ, आम आदमी का कंफर्ट, अफोर्डेबिलिटी और सेफ्टी, क्योंकि 90 परसेंट प्लस आम आदमी हिंदुस्तान में इस्तेमाल करता है पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन और इसीलिए JBM का फोकस पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन पे है कि कैसे हम जो पहले कंफर्ट, सेफ्टी और अफोर्डेबिलिटी को लाते थे, अब अपनी इलेक्ट्रिक कोचेस के साथ कैसे हम लग्जरी भी उनको दे पाएँ सही दाम पे, because आज के दिन ऑपरेटिंग कॉस्ट करीबन 75 टू 80 परसेंट कम है एक electric bus में compare to a diesel bus. और जब आप एक electric bus देते हैं तो उसी समय आप नॉइज़ फ्री पोल्यूशन एंड एक लग्जरी रीडिफाइंड प्रोडक्ट देते हैं, ज़ीरो एमिशन देते हैं। वो एक कंज्यूमर अपने आप को ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल समझता है जब वो एक इलेक्ट्रिक व्हीकल को यूज़ करता है, क्योंकि उससे वो काफ़ी हद तक प्रदूषण को कम करता है। एक electric bus करीबन चार लाख बीस हज़ार लीटर डीजल और twelve hundred ton C O two को सेव करती है अपनी एक लाइफ टाइम में।
तो प्रदूषण की आपने बात की, तो प्रदूषण के अलावा कोई और ऐसी चीज़ है जो आम आदमी के लिए राहत है इस बस में?
आम आदमी के लिए इसमें इसका यूज़ बहुत इजी है because number of moving parts करीबन 2000 मूविंग पार्ट्स से 20 मूविंग पार्ट्स हो जाते हैं, तो व्हीकल का अप टाइम ज़्यादा होता है और परफॉर्मेंस बेटर होती है। इसमें DC to DC direct conversion होता है, तो उससे व्हीकल का टॉर्क और आरपीएम बेटर होता है। हम देखते हैं कई जगह पे ये buses खड़ी हो जाती हैं रास्ते में, जो डीजल की buses होती हैं, क्योंकि उसमें टॉर्क उतना नहीं होता, आरपीएम उतना नहीं होता है। इसके अंदर वो एक बहुत बड़ा बेनिफिट है। और हम लेटेस्ट high density battery technology use कर रहे हैं, एडवांस केमिस्ट्री, उससे बस का परफॉर्मेंस कंसिस्टेंट रहता है और customers thousand kilometres a day clock कर सकते हैं। हमारी व्हीकल इस बार India का फास्टेस्ट चार्जिंग नेटवर्क हमारा है डीसी फास्ट चार्जिंग का, जो 360 किलोवाट टू 500 किलोवाट का हम लॉन्च कर रहे हैं आज यहाँ। तो उससे बस की चार्जिंग भी 40 मिनट्स टू वन आवर में कंप्लीट हो जाती है। तो ये सारे बेनिफिट्स के साथ कस्टमर को एक ट्रबल फ्री एक्सपीरियंस मिलता है और वो इस एक्सपीरियंस के द्वारा एक अपनी नई सोच को लॉन्च कर सकता है, जहाँ पे पर्सनल मोबिलिटी की रिक्वायरमेंट ख़त्म हो जाती है और वो चाहता है कि वो ऐसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ करे जो कि उसको डेली अवेलेबल है विदाउट एनी डिस्कम्फर्ट।
भारत में और भी electric buses है, जैसे कि बीवाईडी ने भी, बीवाईडी की भी बहुत सारे electric buses भारत के राज्य में चलते हैं, तो आप इस कंपटीशन को कैसे देखते हैं या फिर इस इस बाकी बस से इस वाले बस में क्या खास है?
हमारी bus truly make in India है, ये इंडिजिनियसली डिज़ाइन प्रोडक्ट है। हम पड़ोसी देशों की प्रोडक्ट्स को फोकस नहीं करते हैं कि हम वहाँ से इंपोर्ट करके और बेच दें प्रोडक्ट्स को यहाँ। तो हमारा फोकस ये रहता है कैसे कस्टमर को हम इंटीग्रेटेड सर्विस दें। तभी JBM का ई वर्स एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है। तो JBM सिर्फ एक electric bus कंपनी नहीं है, एक इलेक्ट्रिक मोबिलिटी इकोसिस्टम प्रोवाइडर है, जिसके अंदर vehicle, battery, charging, up time service, fully integrated service देते हैं हम अपने कस्टमर्स को, ताकि वन स्टॉप शॉप सोल्यूशन मिले उनको and they are able to deploy end to end ecosystem which is well to wheel. उस वेल टू व्हील में वो पूरा जीरो एमिशन होता है and starting from solar energy to consumption of energy for charging, everything is green. So it is not only green mobility but green EV ecosystem through the JBM eVerse.
तो आपने मेक इन India को बढ़ावा दिया है, तो क्या सरकार से आपको कोई मदद मिली है?
हाँ, डेफिनेटली हम अलग-अलग स्कीम से पार्टिसिपेट कर रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि हमें उसके लिए मदद मिलेगी और आने वाले बजट में भी सरकार प्रायोरिटी लेंडिंग को प्रोत्साहन देगी और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को आगे बढ़ने का मौका देगी।
तो प्रायोरिटी लेंडिंग्स के अलावा कोई बजट से आपकी और कोई उम्मीद?
नहीं, बजट में definitely mandating electric vehicles and zero emission vehicles in heritage sites, in other areas, archaeological sites and different pollution city polluted cities in India, because 14 out of 20 most polluted cities in the world are in India. So how those cities are using more and more electric vehicles to eliminate the pollution and make it livable for the citizens of that city.
Last question Nishant मेरा आपसे ये है कि आप इस बस को क्या सिर्फ सिटी बस के तौर पर देखते हैं या फिर आगे भी इसको देखते हैं?
नहीं, ये इलेक्ट्रिक कोच है जहां हम खड़े हैं और ये हज़ार kilometre प्रतिदिन चल सकती है और अलग-अलग सिटीज़ में जा सकती है एक ही दिन में और ट्रैवल कर सकती है। तो सिटी buses हम यूज़ और डिलीवर करते आए हैं अभी तक, but now luxury will be redefined with the JBM Galaxy electric coach.
बहुत बहुत शुक्रिया निशांत आप हमसे बात करने के लिए। तो आपको मिले electric bus के सारे सवाल के जवाब। इसी तरह से हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरा पर्सन रंजीत के साथ श्रेया ठाकुर, ऑटो एक्सपो।